हमारे आधरिनिय नेता सिरी राहुल गांधी जी के नेतुरुत्त में उहाँ पर माल्य अर्पन करके उसके बाद राहुल जी उनको भारत के संभिधान का वेट किये हैं हमारे कान्फरेंस हौल में संभिधान का संग्रक्षन उसकी अधिकारों को लेके जो हर जन हमारे देश में जन जन के लिए लड़ाई का जरूरत है और दोनों लडाकू दोनों संगर्सिल दोनों निर्विक और सहासिकता के साथ देश में अपनी बात उठाए हैं व्यक्ति संगठन और सतंतरता और बेहसारा के लिए आवाज बनी रहे हैं तो जिस तरह से आधर्नय राहुल गांधी जी के दिल में गरियु और कमजर। Complet के लिए दर्द है जिस तरह से राहुल जी अपनी बात उठाते हैं सहा सिकता के सत हर इशु में अपनी मुद्दा को अपनी बात को रखते हैं देश के हित में किसानों के हित में दली तादिवासी और पिछले बर के हित में महिलाओं के हित में उसी तरह से एक विचार धारा जो आज जिगनिस मिगलानी ज का है, भीचारधारा में मिलन है, कई दिनों से, कई बार मेरे जानने में ये डाय लोग में रहे हैं, आधनिय भ्मारे ने्टा जी के साथ और राहुल जी के साथ और राहुल गांदि जी पेजित्फ इनानन जोंग हो हर बींदों उपर, चाहिए सम्विधान के ऊपर हो, चाहिए लोगों के परती, उनका दुख दर्द में साथ देने के हो, लड़ाई लड़ने के हो, निर्भिक्ता के ऊपर हो और सम्विधान का संगरख्ञ के ऊपर हो, उस सारे में एक like-minded nature, चरित्र देखा गया है और एक मज आसा हमारा है और इनी बातों के साथ में दोनों को स्वागत करता हूँ कांग्रेस पाटी में और विहार पीधती पर कन्या जी के लिए बहुत बड़ा संगर्स इंतिजार कर रहा है और जी गनेस जी के पर भी पुरे देश भर में हमारी नीतिन रावत जी दलित पर के लिए ज शुक्रिया भक्ता चरंदाश जी और अब जिसका हमें इंजार था मैं सबसे पहले अनुरोद करूंगा शिरी केसी वेनुगोपाल जी से शिरी पवन बंसल जी से कि वो कॉंग्रेस का तिरंगा पठका कनहिया कुमार जी को पहना कर उनका ओपचारिक स्वागत कॉंग्रेस पार्टी में करें। और मैं अब अनुरोद करूंगा हमारे साथी नितिन राउच जी से और उनके साथ साथ भक्ता चरंदाश जी से केसी वेनुगोपाल जी से बंसल साहब से के वो जिगनेश मेवानी जी कभी अपचारिक तोर से हमारी विचार धारा से जुड़ने के लिए कॉंग्रेस की विचार धारा के साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने के लिए स्वागत करें। बहुत शुक्रिया और कर दो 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 अपने सभी पत्रकार साथियों का और मैं देख रहा हूँ कि कुछ ऐसे दोस्त भी हैं जगह की कमी के चलते कमरे में आ नहीं पाये हैं लेकिन सुन रहे हैं बाहर खिर्कियों से मैं आप सब का स्वागत करता हूँ और मंच पर उपस्थित ICC और्गनाजेशन के जनरल सेकरेट सेकरेटरी वेनू जी जनरल सेकरेटरी सुर्जेवाला जी एसी डिपार्टमेंट के चेर्मेन नितिन राउट जी बिहार के परभारी भग्चरंदास जी बिहार के अध्यक्ष मदन मोहंजा जी और कॉंग्रेस पाटी के ट्रेजरर पवन बंसल जी हमारे युवा साथी और गुजरात कॉंग्रेस के वर्किंग प्रेसिडेंट बाई हार्दिक पटेल जी और हमारे आंदोलन में कदम से कदम मिलाकर हर घरी हमारा साथ देने वाले हमारे साथी बढगाम से निर्दलिया विधायक साथी जिगनेश मिवानी जी मैं आप सब का आभार विक्त करता हूँ और मैं अपने पतरकार साथियों से कुछ चीजों को लेकर मुखातिब हूँ उससे पहले आज ये एक एतिहासिक दिन है आज सहीदे आजम भगत सिंग की जैनती है लोग शहीद होते हैं भगत सिंग सहीदे आजम हैं सहीदे आजम इसलिए हैं कि आज हम लोग जहां माल्यार प्राइपन करने के लिए गय थे सहीद पार्क वो सहीद पार्क एक एक एतिहासिक पार्क है वो हिस्सा है फिरोस्ता कोटला फोट का जहां पर चंदर सेखर आजाद जी की अध्यक्षता में हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की गुप्त मीटिंग हो रही थी अंग्रेज के जमाने में करांतिकारी छुपकर मीटिंग किया करते थे नौजवान तरुन भगत सिंग एक परपोजल लेकर के आए कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी का नाम अब हिंदुस्तान सोसिलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी होना चाहिए ये इतिहासिक छन वो इतिहासिक भू करते हैं, आज एक दुखट घटना भी हमारे जिले में हुई है, बजरपात के चलते दो बच्चियों का निधन हो गया है, मैं इस मंद से उनके प्रती सोक व्यक्त करता हूँ और उनके परिवार के प्रती अपनी समवेधना व्यक्त करता हूँ, दोस्तों, मुझे लगता है कि बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है, आज कल सूचना करांती के इस दौर में हमसे ज़्यादा मालूम हमारे पत्रकार साथियों को होता है, तो बहतर ये होगा कि आप सवाल पूछें, मैं आपका जवाब दूँ, लेकिन आप सवाल कहां से पूछेंगे, और आपके मन में कौन से सवाल चल रहे हैं, इसका थोरा सा अंदेशा है मुझे, थोरा अंदाजा भी है, सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ, कि आपने पत्रकारिता की उस मिसाल को जिंदा रखा है, कि कम से कम विपक्च से तो सवाल करते हैं न, ताकि इस देश को याद रहे, कि पत्रकारों का काम है सवाल पूछना, तो मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगा जितना सवाल आप पूछना चाहते हैं पूछिएगा बारी बारी से पूछिएगा सारे सवालों का जवाब दूँगा बस एक सवाल का जवाब जो मुझे लगता है कि आप सब के मन में होगा कि आप Congress Party क्यों जोइन की हैं उस सवाल का जवाब दे करके मैं हमारे जो अध्यक्ष हैं उनकी तरफ मुखातिप होँगा माईक उनको समर्पित करूँगा मैं Congress Party इसलिए जोइन कर रहा हूँ कि मुझे यह महसूस होता है कि इस देश में कुछ लोग वो सिर्फ लोग नहीं है वो एक सोच है वो इस देश की सत्ता पे ना सिर्फ काबिज हुए है इस देश की चिन्तन पड़मपड़ा संस्कृति इसका मूल इसका इतिहास इसका बरतमान और इसका भविस्ष खराब करने की कोशिश कर रहे है वो जो सोच है उस सोच के बारे में आप अपने आप समझ जाएंगे क्योंकि कहीं मैंने पढ़ा था कि आप अपने दुश्मन का चुनाव कीजिए अपने विपक्ष का चुनाव कीजिए दोस्त अपने आप बन जाएंगे तो हमने ये चुनाव किया है हम इस देश की सबसे पुरानी पार्टी सबसे लोकतांत्रिक पार्टी मैं जोड़ दे करके बोल रहा हूँ लोकतांत्रिक पार्टी ताकि आप लोग पडिवार बात पे सवाल जरूर किजिएगा लोकतांत्रिक पार्टी में हम इसलिए सामिल होना चाहते हैं कि हमको लगता है और सिर्फ हमको नहीं लगता है इस देश के लाखों करोरों नौजवानों को ये लगने लगा है कि अगर कॉंग्रेस नहीं बचा तो देश नहीं बचेगा और ये बाट मैं आपको असपस्ट कर देता हूँ देश में परधान मंतरी अब भी है देश में प्रधान मंतरी इससे पहले भी थे देश में आगे भी प्रधान मंतरी होते रहेंगे लेकिन आज जब हम लोग स्री राहुल गांधी जी के उपस्थिती में फॉर्मली कॉंग्रेस पार्टी का फॉर्म भर रहे थे तो साथी जिगनेश ने संबिधान की कौपी दी और हमने उनको भगत सिंग, गांधी और अमबेटकर की तस्वीर प्रस्तूत किया क्योंकि हमारा ये मानना है कि आज इस देश को भगत सिंग की बीड़ता की जरूरत है भगत सिंग के साहस की जरूरत है आज इस देश को अमबेटकर की समानता की जरूरत है और आज इस देश को गांधी की एकता की जरूरत है गांधी जब कहते हैं रगुपति रागव राजा राम, पतीत पावन सीता राम, ईश्वर अल्ला तेरो नाम, सब को सन्नमति दे भगवान ये गांधी की एकता है जब अंबेटकर कहते हैं कि किसी भी समाज का मुल्यांकन वहां महिलाओं की क्या इस्थिती है इस बात से होगा तब वो समानता की वकालत कर रहे होते हैं मैं नहीं मानता हूँ कि डॉक्टर बाबा साथ भीमरा अंबेटकर किसी एक समुदाय के नेता थे कॉंग्रेस पार्टी ने समभिधान सभा ने डॉक्टर बाबा साथ भीमरा अंबेटकर को समभिधान बनाने की जिम्मेवारी दी और उस समभिधान के प्रियंबन में यह लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत संपन समाजबादी धर्म निटपेश लोक्तांत्रि गनराज्य बनाने के लिए इसमें सहमानता न्याय के मूल नहीं थे और जब भगत सिंग कहते हैं कि आप व्यक्ति को कुचल सकते हैं विचारों को नहीं आप बम और पिस्तौल से कभी इनकलाब नहीं ला सकते हैं उस साहस की जरूरत है हमको मुझे नहीं लगता है मेरे बहुत सारे राजनितिक दोस्तों को ये लगता है मुझे लगता है कि यह देश 47 से पहले वाली स्थिति में चली गई है लेकिन जिनको लरना है उनके पॉलिटिकल इमेजनेशन में आज भी हर कोई अपना अपना सोरूम बचाने के चक्कर में है रे भाई मौल में आग लग गया है दोकान बचाओगे बस्ती में जब आग लग जाती है न बेडरूम की चिंता नहीं करनी चाहिए आज हम इस मुहाने पे खरे हैं कि इस देश के भीतर भारतिय होने की जो पहचान है जिसमें बुद्ध नहीं थें जिसमें कवीर नहीं थें जिसमें नानक नहीं थें जिसमें हर बार हर दौर में सत्ता से सवाल पूछने का साहस होता है उस भारतिया चिंतन परंपरा को बचाने की जरूरत है इसलिए हम कॉंग्रेस पार्टी में सामिल हुए है कि कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो गांधी की विराशत को लेकर के आगे चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो सरोजनी नाइडू के विचारों को लेकर के चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो हम बेटकर, नहरू, अस्फाक उल्लाखान, सहीद आजम भगत सिंग और मौलाना अबुलकलाम के आजाद के रास्नों पे चलेगा हम जब भी समानता और बराबरी की बात करते हैं यह कुछ व्यक्तियों तक सीमित नहीं है यह भारतिय होने का इतिहास है और इस भारतिय होने के इतिहास को अपने आप में यदि कोई समेटे हुए है तो यह देश की सबसे पुरानी पार्टी है और जो लोग कह रहे हैं विपक्ष कमजोर हो गया है यह सिर्फ विपक्ष के लिए चिंता की बात नहीं है यह मैं नहीं कह रहा हूँ कोई सास्त्र कोई किताब उठा करके देख लीजिए जब विपक्ष कमजोर हो जाता है सत्ता ताना साही रुख अख्तियार कर लेती है इसलिए देश की सबसे बरी विपक्षी पार्टी मैं कोई गुनागनित नहीं कर रहा हूँ लेकिन मुझे यह बात सीधे तौर पे समझ में आ रही है कि देश के लोक सभा में 545 सीट है 200 लगभग सीट ऐसे हैं जहां भाजपा के सामने कॉंग्रेस के अलावे कोई विकल्प नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मेरी जिम्मेवारी सिर्फ एक पार्टी के लिए है लेकिन जो पार्टी सबसे बरी पार्टी है सबसे बरी विपक्षी पार्टी है उस पार्टी को अगर नहीं बचाया गया अगर बरे जहाज को नहीं बचाया गया छोटी छोटी कस्तियां भी नहीं बचेगी इसलिए और मैं जब यहां बैठा हुआ हूँ मेरे इतिहास को मेरे बरतमान को लोग देख रहे हैं बहुत सारे सवाल हैं वो आएंगे उनका जबाब मैं दूँगा लेकिन यह जो एतिहासिक जिम्मेवारी है उस जिम्मेवारी से मैं अपना मुह नहीं मोर सकता हूँ मैं जहां पैदा हुआ जिस पार्टी में पला बढ़ा उसके परती मैं आभार विक्त करता हूँ उसने मुझे सिखाया पढ़ाया लगने का जजबा दिया है लेकिन उस पार्टी के साथ साथ मैं उन लाखों करोरों लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जो किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं थे अपने स्कूल के वाटसेब ग्रूप में जब हम लोगों के उपर अनावस्यक आरोप मढ़े जाते हैं तो अपने दोस्तों से लर रहे थे अपने घरों में डिनर टेबल पे लर रहे थे लोगों की दोस्तियां तूट गई हम लोगों के आंदोलन के समर्थन में और मैं मजात नहीं कर रहा हूँ लोगों के डिवोर्स तक हो गए ये जो देश में एक बैचारिक संघर्स छिड़ा है उस बैचारिक संघर्स को कॉंग्रेस पार्टी ही नित्रित दे सकती है ये हमारा भरोसा है और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि हमारे देश के जो लाखों करोडों नौजबान आपके माध्यम से सुन रहे हैं उनसे भी मैं आगरह कहता हूँ दिवाल पर बैच कर टुकुर टुकुर मुह ताकने का वक्त नहीं है ये अर्जिंसी का टाइम है और इस अर्जिंसी के टाइम पे दिवाल पे बैच करके दाया जाएं की बाया जाएं ये मत सोचिए जब आप जंग में होते हैं तो आपके पास जो एविलेबल चीजे होती हैं आप उससे मुकाबला करने की कोशिस करते हैं कॉंग्रेस पार्टी एक बड़ी जहाज है अगर कॉंग्रेस पार्टी बचेगी तो हमारा मानना है इस देश के लाखों करोरों नौजवानों की अकांचाएं बचेगी गांधी की मिमानसा बचेगी भगत सिंग के सपनों का भारत बचेगा और डॉक्टर बाबा साब भिमरा अंबेदगर की समानता का भारत का निर्मान संभब हो पाएगा इसी आसा और उमीद के साथ मैं इस पार्टी से जुरा हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि कॉंग्रेस पार्टी जो अपने आपको एक लोगतांत्रिक पाटी कहती है आजादी के साथ अपनी पूरी मुखरता के साथ सत्ता से सवाल पूछना और लोगों के हक के लिए लरना भिरना संघर्स करने में हमारे साथी रहेंगे हमारे सहयोगी रहेंगे और ये परिवार संग परिवार नहीं वो क्या परिवार जो परिवार छोड़ कर परिवार बनाना परे वो परिवार जो आपको परिवार छोड़ने के लिए नहीं कहता है कहता है कि अपने परिवार में रहिए अरे महात्मा गांधी, कस्तुर्वा गांधी को लेकर के अंग्रेजों से लड़ गये, बताईए इनको अपना घर छोड़ना पड़ा, कोई जरूरी है क्या, घर पडिवार के साथ रहना है, डॉक्टर बावसा भीम राम बेतकर भी अपने पडिवार के साथ रहते थे, आप ज अभी सदस्यों के परती, देश के अंदर फैले हुए लाखों करोरों कारिकरताओं को अपना आभार वेक्त करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, मैं जिगनेश भाई से प्रातना करूंगा, कि वो अपनी बात कहेंगे, जिगने केसी विरणु कुपाल साब, सुरुजेवाला जी, नितिन राउट साब, पवल बंसल जी, बक्त चरनदास जी, साथी हार्दी कनेया और दुसरे पार्टी के मंच पर बिराजमान सभी सीनियर लीडर्स आप तमाम पत्रकार साथी और वो तमाम साथी जो हमको आज मिलने के ल से और पुरे देश भर्मे से उन सभी का में स्वागत करता हूँ, साथियो, जो कहानी गुजरात से शुरू हुई, उस कहानी ने पिछले 6-7 साल में इस मुल्क में क्या उत्पात मचाया है, वो अब आपके हमारे सब के सामने है, एजा नेशन एक राष्ट के तौर पर हम ए है, ऐसा संकट इस मुल्क ने पहले कभी नहीं देखा, हमारे समविधान पर हमला है, दिल्ली की सडकों पर समविधान की कोपी को जलाया जाता है, हमारे आइडिया ओफ इंडिया पर हमला है, हमारे देश के लोक तंत्र के उपर हमला है, आज भाई भाई एक दुसरे का दु पहर नफरत एक सोची समझी शाजिस के तहद दिल्ली और नागपूर साथ में मिलकर फैला रहे हैं। इस परिस्तिती में एक पोलिटिशन के तौर पे नहीं, बतोर एक भारतिय नागरिक। मैं अपने आपको ये जब सवाल पुछता हूँ कि मेरा fundamental, foremost responsibility duty क्या होना चाहिए। तो अंदर से जवाब यही आता है, कुछ भी करके इस मुलके समविधान, लोकतंत्रे और आइडिया ओफ इंडिया को बचाना चाहिए। और यदि उसको बचाना है, तो मुझे उनके साथ खड़े रहना है, जिसने स्वतंत्रता के आंधुलन में नकिवल contribute किया है, उसको लीड किया है, अंग्रेचो को यहां से खदेड कर दिखाया है। और इसलिए आज में इंडियन नेशनल कॉंगरिस की मंच पर आपके साथ खड़ा हूँ। एक टेक्निकल कारण के चलते, मैं फॉर्मली पार्टी इसलिए जॉइंट नहीं कर सकता, क्योंकि मैं एक निर्दलिय विधायक हूँ। इसलिए जॉइन पार्टी आइमिले, मेरे पार्टी के सिन्यर लीडर से बात हुई, मैंने मत्खशुतर के साथियों से बात हुई, अपने आप से बात हुई, रहुल जी से बात हुई। तो मुझे लगा, कि मैं इस विचार के साथ हूँ न, ये सबसे प्रमुख बात है, मैं इस मुहीम एक मिशन और इस संगर्स के साथ हूँ, ये सबसे महत्वपूर बात है, बाकी की फॉर्मलिटी तो आने वाले महिनों में भी हो जाएगी, और रहुल जी ने भी कहा, कि वो 22 का चुनाओं में, कॉंग्रेस के सिंबोल से ही लड़ूंगा, उसके सारे केमपेंज का हिस्सा रहूंगा, और गुजरात के संदर्व में, आज साती हारविक हमारे बीच में मौजूद है, तब कहना चाहता हूँ, कि आज राश्टी इस तर पे जो हो रहा है, वो सब कुछ हम लोग गुजरात में देख चुके है, जेल चुके है, आप सभी पत्रकार साथियों के बीच में, बड़ी चिमता के साथ ये कहना चाहता हूँ, हमारी पार्टी निस मुद्दे को उठाया है, कि 3,000 किलो का ड्रक्स, 15-20 लाख बेरोजगार युवा को नशे की चुंगाल म को रोजगार देने के बजाए, ये फासिवादी ताकते चाहती है, कि रोजगार तो ना मिले, उनको नशे के हवाले में जोख दिया जाए, तो इन सारी परिस्तितियों में, यदि बाबा साब अंबेड करके समविधान को बचाना है, हमारे आइडिया उफ इंडिया को बच कि क्रांथी क्या है, तब शहीद आजम ने कहा था कि क्रांथी से हमारा मतलब है किसानों और मजदूरों के हाथ में सकता, मान ये प्रधान मंत्री जब अमरीका से वापस आते है, तो विस्टा का काम ठीक ठाक चल रहा है न, नई पार्लामेंट का, वो देखने के लिए जात ये, मैं भारत की जंता को, भारत के 21 करोड दलीतों को, और सारे लाखो करोडों युवाओं को अपील करता हूँ, सेंस ओफ अरजनसी के साथ, अभी वक्त नहीं है, कूद पढ़िये, एक नया अंदुलन छिडने वाला है, स्वतंत्रता के अंदुलन की जो रॉनक थी, वो जो चार्म था, वो जो माहूल था, हमको वो रिक्रियेट करना पड़ेगा, यहाँ पर तमाम वो लोग, जो सचमुच मानते कि देश को बचाना है, उन सभी को हम अपील करते हैं, कि इस प्लेटफॉम के साथ जुड़िये, ये एक मिशन है, और इसको मिशन के तरह लीजिए और मुझे पूरी उम्मीद है, जैसे कि साथी कनया ने बचाया, कि डेमोक्रिसी के हमारे इस मुलक में बहुत डीप रूट से, पार्टी के भी डीप सुरूट से, तो साथ में मिलकर हम लोग लडएंगे, संगर्श करेंगे, और इस मुलक को बचा पाएंगे, आप तमाम सा माहो लंब लोगों को खड़ा करना चाहिए, मैं साथी, हार्दी, कनया और दुसरी यंग्स्टर्स के साथ, पुरे देश में हम लोग जाएंगे, और हजारो लाखो युवा इस प्लैटफोर्म में जुड़े, आई एंसी के साथ सुड़े, कॉंग्रेस पक्ष के साथ आपके सवाल भी बाद में लेंगे. मैडम जी, बुरा मत मानियेगा, लगता है कि सवाला पहले ही सोच लिये थे, मैंने ये नहीं कहा था कि कॉंग्रेस खत्रे में है, हमने कहा देश खत्रे में, लोकतंत्र खत्रे में, आईडिया आपने वो वीडियो देखा गया, लास के उपर डांस, देखा न? दिल पसीज गया होगा आपका, आपको नहीं लगा कि मैं इसके लिए कुछ कर पाऊं, कुछ भी कर जाऊं, जो मैं कर सकती हूं, आप जब सुनती होंगी कि बलातकार हो गया किसी महिला के साथ, आपका गुस्से से जो है न, पूरा सरीर कांप जाता होगा, देश खत्रे में है, पार्टियां तो बनती रहेंगी, पार्टियों की कोई कमी है क्या, हरसाम पार्टी होती है इस देश में, पार्टी नहीं बचाना है, देश बचाना है, और देश बचाने की मुहीम में जो पार्टी रहेगी, वो पार्टी भी बचेगी, और मुझे इस बात को कहने में कोई दोराई नहीं है मैंने जितना इतिहास पढ़ा है अभी तक का NCIT में जो लिखा हुआ है अब अगले बार 2024 में क्या लिखा जाएगा नहीं पता उसमें तो यही है कि देश को आजादी जो है वो महात्मा गांधी ने, सुवास चंदर बोश ने, सरदार बल्लब भाई पटेल ने क्या भाई हर दिख इन लोगों नहीं दिलाया न यहीं लोग लड़े थे जो माफी मांगे वो बीड हो गया आप सुचेगा इसको जो गोड़से को भगवान मानते हैं, वो भाशन दे रहे हैं अमेरिका में जाकर के गांधी के ऊपर हमारे गाउं में गाना आता था, गांधी जी के भजन करें गांधी के हत्यारा कितना अजीब लगता होगा आपको, दिखेए गाउप फोटो, जो मारे देश के प्रदान मंतरी गांधी पे माल लियार्पन करते हैं जीवन भर साखाओं में कसम लिये होंगे कि गोड़से के सपनों का देश बनाएंगे और गांधी पे माला चढ़ा रहे हैं See, I am not here to save the party. Please, I am respecting you. As a citizen, you can respect my right. देश खत्रे में है और यह सिर्फ मैं नहीं कह रहा हूँ. मुझे लगता आप भी सोचते होंगे. समझ रहे हैं, अंग्रे जी का वो फ्रेज है, dancing on dead, dead body पे कोई नाच रहा है. उस दिन खाना तो नहीं खाया गया. आप सोच के देखिए, आप इस पे विचार करके देखिए. मेरे गाओं में अगर किसी की मौत हो जाए, तो पूरे गाओं में खाना नहीं बनेगा. हजारों लोग मर गए. देखे, 71 वरस की उमर में परदान मंतरी के लिए सोहर गाया गया. नया बच्चा जो पैदा होता है ना, तो पुर्वांचल में सोहर गाते हैं लोग. परदान मंतरी बुड़े हो गये हैं, उनके लिए सोहर गाया जा रहा है. तब जब अभी तुरंत लाखों लोगों की जान चली गई, ऑक्सिजन नहीं मिल रहा था, अस्पताल में बेट नहीं मिल रहे थे, आप में से कोई भी ऐसा इंसान है, जिसके कोई जानने वाले नही ह्याने की जरूरत है, और इस संस्कृति को बचाने के लिए, मुझे लगता है कि Congress Party में छंता मौजूद है, लोगों को यह बात पसंद हो या ना पसंद हो, हकीकत यह है कि Parliament मैं सबसे बरी Party Congress Party है, इसलिए इस Party को यह जिंवे वारी लेनी परेगी और उस जिंमेवारी को सम्ह यहां आया हूँ. Thank you, News Nation. I'll come to you. Jantah Party का आरोप को कौन पुछता है? आपका उपर को, आपका कोई आरोप है मेरे उपर? बारतिया Jantah Party को मैं seriously नहीं लेता हूँ. आपका कोई आरोप है? आप सवाल पूछिये. साब जो साथी पीछे खड़े हैं, थोड़ा आप शांती का दान दीजिये, please. अरे भाया, please. दूबे जी, आप पूछिये. Please ask your question quickly. Yeah, please, you cannot interrupt, no, no, you have to have discipline. My humble request with folded hands, there is, no, but… Yes, yes, I am not Prime Minister, I will take your question, don't worry. Democracy means that you should not supersede somebody who's asking question. That's what democracy is. दूबे भाई, दूबे भाई, आपका सवाल है, News Nation से है. एक और सवाल उसी में जुड़ा हुआ है, अचा, भारी, बारी, बारी. जल्दी से पूछिये ना. आप दो लोगों ने जुड़ा है, आपने जिगनेसी ने भी… नइ, नइ, और लोगों ने किया है. ना में बताएंगे. मेरा सववाल आप से यह है, कि तमाम जो कॉंगरेस के औरिवान नेता, वो लो चोन के चलेगे. हमने अपने आपके सवाल को अपने आप लेते हुए, हमने अपने पूरे वक्त अब को रखा, हमने कहीं भी कहा कि हम कोई टीम बना रहे हैं, BCCI थोरी है सर, मात थीम बना रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि भारत की परंपड़ा, चिंतन परंपड़ा, सोच, जिस पर आपको पुरानी पार्टी, कॉंग्रिस पार्टी, ने किया है। उस पार्टी के पास एक एतिहासिग जिम्मेवारी है। और इस देश का नाग्रिक होने के चलते। साथी जिगनेश ने कहा। यह हमारी भी एतिहासिक जिम्मेवारी है कि कल को जब इतिहास लिखा जाएगा तो हम से भी पूछा जाएगा दुबे भाई आप से भी पूछा जाएगा कि जब यह तमाशा हो रहा था तो हम क्या कर रहे थे हमने वो कहानी सुनी है बच्पन में आपने भी सुना होगा जंग जंगल की आग बुझाने की कोशिश कर रही थी, जंगल की आग नहीं बुझी, या बुझनी होगी बुझ जाएगी, कम से कम कोयल का वह इतिहासिक प्रियास जो है, वो इतिहास याद रखेगा, और ये जो आप कह रहे हैं न, डूबती हुई नाओ, देखिए, कभी-कभी न, इंसान को भरम होता है, जैसे टिड़े को भरम होता है, अपने पाउं से आसमान टिका रखा है, हमको ऐसा कोई भरम नहीं है, मेरे अकेले से कुछ नहीं होगा, जब आप जुडएंगे, हम जुडएंगे, इस देश के सम्भिधान में, आइडिया ओफ इंडिया में भरोशा करने वाले लोग जो हैं जिसको हम कहते हैं गांधी के सपनों का भारत जिसको हम कहते हैं बगत सिंग के सपनों का भारत जिसको हम कहते हैं डॉक्टर बाबा साभ भीमुरा अंबेदकर के सपनों का भारत जिसको हम कहते हैं बिरसा मुंडा के सपनों का भारत सावीतरी भाई ही होगी तो गलत लोग जो सत्ता पे काविज है ना मुझे भारत के लोगों पे बहुत भरोसा है अरे हैं हम लोग थोड़ा सा आलसी लेकिन जब आ गये ना अपने पे 200 साल अंग्रेजों ने राज किया था जब से भारत के लोग अपने पे आ गये ना तो 1942 में भारत छोरो आं अफी मांग रहे थे वो आज NCRT की किताब बदल रहें कि अपना नाम भी हम बीडों में लिखवा लें इसलिए मैं कह रहा हूं कि उस इतिहास को इस चिंतन परंपरा को बचाने की जरुरत है पार्टी अगर उस सिध्यानत पे चलेगी संविधान के प्रेम्बल को रक्षा क करने की कोशिश करेगी पार्टी भी बचेगी और पार्टी सत्ता में भी आएगी ऐसा मेरा उम्मीद है इसा मेरी आशा जैनेंदर फ्रों एबीपी कैन यू प्लीज कम फॉवड एं आस्क हाँ पूछिए जरा एक सवाल पूछिए हम एक आगरह करें आप लोग न लड़ाय नहीं लगवाई ये हमारे दोस्त के बीच में भोरे से जो है ट्वीटर पे आप लोग क्या-क्या जह चला दिये हैं लोग हमको पूछ रहा है कि जिगनियस का नाम काई नहीं ट्रेंड कर रहा है मैं आप से यागरह कर रहा हम ना अलग-अलग लोग नहीं है यह मंच आपस में बटा हुआ नहीं है तो सवाल जो है सारा तोप का गोला जो है हमारे तरफ ही नहीं हो मंच के तरफ मुखाटिब हो मैं भी जबाब देता हूँगा यह जैनेंदर जी प्लीज आसक यो कॉस्टिन जैनेंदर भाई बड़ा बैचारिक सवाल पूछें हैं बहुत बहुत शुक्रिया जैनेंदर भाई एक तो देखिए हमारी जो यह नई पार्टी है इस पार्टी के जो संगठन के महासचिव हैं वो केरल से ही हैं इनसे आप चाहें तो अकेले में भी पूछ लीजिएगा कॉंग्रेस पार्टी के खिलाफ हमने एक सब्द नहीं बोला था हम कॉंग्रेस पार्टी के खिलाफ भी बोले हैं लेकिन केरल के बिधान सभा चुनावें नहीं जैनियों के प्रिसिदेंशियल स्पीच में बोले थे देखिये हमको हमारा इतिहास पता है और हम यहीं कहते हैं इतिहास का को तोरा और मरोडा नहीं जा सकता है इतिहास होता है इतिहास कोई कागज पर लिखे हुई शब्द होते हैं कि आप उसको जो है ईरेजर से मिटा दी जीएगा केरल के विधान सभाद चुनाव में कॉंग्रेस पार्टी के खिलाफ नहीं बोले थे आपने पूछा कि कब आपको ऐसा महसूस हुआ देखिए महसूस तो मुझे राजनिती में आये हुए 18 साल हो गये है और मैंने हमेशा ये महसूस किया कि कहीं न कहीं इस देश की जो राजनितिक विरासत है वो भटक गई है भूल भूलया नहीं होता है लाई राइट लेफ्ट सेंटर घूमने लगा है और पता ही नहीं चल रहा है कि actual ideological positioning कहां है उसके threads कहां पे हैं तो मैं जनेंद्र भाई आपने वैचारिक सवाल पूछा है एक एतिहासिक तथ है आपसे साजा करता हूँ मैं All India Student Federation का मेंबर था कल तक वो All India Student Federation 1936 में बना और उस इतिहास जाकर के देख लीजिएगा उसका जो inaugural session था पंडित जवाराल नहरु का उसमें भाशन हुआ था और उस वक्त देश के जितने भी नौजवान थे सुनने में थोड़ा अजीब लग सकता है हमारे कुछ साथियों को लेकिन अपने विद्यार्थी के होने के जमाने में अटल व्यारी वाजपरी भी सामिल हुए थे बाद में निकाल दिया गया था मतलब अंग्रेजों के खिलाफ जो छात्रों का संघर्ष हो रहा था सभी विचारधारा के लोग उसके सदस्त थे और आपने जो बैचारिक सवाल पूछा कि आपको लिफ्ट के भविस के रूप में देखा जा रहा है कौन कह रहा है कि लिफ्ट का भविस खराब हो गया है विक्ति आते हैं और जाते हैं संगठन हमेशा विक्ति से बड़ा होता है विक्ति की अपनी एक भूमिका होती है उस भूमिका को वो अपनी छमता से निवाने की कोशिश करता है मैं आपको बता दूँ जहां जिस पार्टी से आप मेरा संबंद जोर रहे हैं मैं वहां पैदा हुआ हूँ मेरे भीतर सोचने, समझने, लरने की जो छमता है यह उसके ट्रेनिंग का हिस्सा है और मुझे इस बात का गर्व है लेकिन वहां जो लरने का तरीका है और जिस तरीके से वो लर रहे हैं मुझे लगता है आज जो देश की स्थिती है उसमें उसके स्पीड को बराने की जरूरत है और जो वैचारिक संकिंता है उसको तोरने की जरूरत है मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ मैं अपने कई साथियों से पूछा कि क्या भगत सिंग की रेंती देश के सभी संगठनों को नहीं मनाना चाहिए और क्या गांधी की तस्वीर सभी संगठनों के कारियाले में नहीं होना चाहिए ये हमारा इतिहास है ये हमारी विरासत है कुछ लोग बहुत चालाकी से विचारधारा की खोल में यह जो हमारी इतिहासिक विरासत और पडमपड़ा है इसको आपस में उल्जाने की कोशिश करते हैं एक बड़ा popular debate है medium और means का साध्धर साधन का हिंसा और अहिंसा का तो मैं आपके सामने सदन के समक्षिया बाद कहता हूं जब भगत सिंग कहते हैं कि बाम और पिस्टॉल इनकलाब नहीं ला सकता है मतलब भगत सिंग हिंसा का निशेध कर रहे हैं वाइलेंस को निगेट कर रहे हैं और जब बापु कहते हैं मात्मा गांधी कहते हैं करो या मरो मतलब वो व्यक्ति के उपर होने वाली हिंसा को स्विकार कर रहे हैं और हिंसा को निगेट कर रहे हैं देश की अर्जेंसी क्या है इस बात को समझे और देश की अर्जेंसी ये है कि आप पैदा कहीं भी हुए हो अगर गाव में आग लगी है आप अपने दर्वाजे के बाहर डंडा ले करके गेट कीपर बन करके खड़ा हो जाएंगे कि घूसने नहीं देंगे निकलने नहीं दे बचेगा बेडरूम भी नहीं बचेगा इसलिए समस्दारी इस बात में है कि आपसी जो नाराजगी है आपसी जो बैचारिक मतभेद है उसको किनारा कीजिए और बस्ती बचाने के लिए इकठा हो ये क्योंकि ये देश हम सब का है इसलिए लिए लेफ्ट राइट का जो क् इसलिए इस बैचारिक भ्रह्म में नहीं पर पढ़िये देश बचाईए संबिधान बचाईए यही हमारा लक्ष है सिधार्त फ्रोमे एन आई सिधार्त प्लीज गो हेड़ और आस्क सिधार्त सवाल पूछिए प्लीज जिगनेश्ची जवाब देंगे विपक्स का चहरा तो मिडिया भी होना चाहिए विपक्स का चहरा वो तमाम लोग होना चाहिए हम जो आईडिया ओफ इंडिया और इंडियन कंस्टुशन में बिलीव करता है उसको प्रोटेक्ट करना चाहते है पिरिअड पिरियस झालक तो झालक टो जिए तेंग बेन आवर